Yo what's up guys, क्या हाल चाल है? आप सभी को दिल से welcome करते हैं fakepixel skyblock के एक और नई वाले वीडियो पर। तो यहाँ पर गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग ग्राइंड करने वाले हैं spider slayer के ऊपर। यहाँ पर आपको मैं बता देना चाहता हूँ, इस स्लेयर जब आप इसे करोगे, कंप्लीट करोगे, बहुत सारे रिवार्ड वगैरह या फिर रेसिपी वगैरह यहाँ पर गाइस अनलॉक होते हैं। जैसे कि इसका जो सबसे ओपी वाला चीज़ है, ये एक शॉट आता है और साथ ही साथ एक आर्मर आता है। ये जो आर्मर है पूरा का पूरा सेट को, इसको हम लोग tarantula armour कहते हैं। यहाँ पर बहुत सारे उनके आइटम वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो साथ ही साथ यहाँ पर आपको tarantula का एक मिनियन भी देखने को मिलता है। HYPIXEL में ऐसा होता है, देखते हैं गाइस इसमें मिनियन वगैरह है कि नहीं। लेकिन हाँ, इसका अगर पूरा का पूरा आप आर्मर पहनते हो ये tarantula का, भाई सच में ओपी है। इसका हेल्थ रीजनरेशन जहाँ तक मुझे लगता है, अगर आपके पास है तो मुझे बताओ कि इसका हेल्थ रीजनरेशन कैसे है, कैसे बहुत अच्छा है या फिर गाइस नॉर्मल है। तो अभी गाइस मैं अपने मोबाइल पर खेल रहा हूँ। दरअसल गाइस 3 GB का फ़ोन है, 3 से 4 GB, सो इस वजह से लेग वगैरह जो है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। ओके, मैं यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें जो किया हूँ और इस वजह से मैं रिकॉर्ड वगैरह जो है वो कर पा रहा हूँ, वरना गाइस इस फ़ोन में रिकॉर्ड करना और ये गेम खेलना, पोजाव लंचर एक्चुअली थोड़ा सा रैम वगैरह ज़्यादा लेता है, तो दोनों चीज़ पॉसिबल नहीं होता है। मैं बहुत बार ट्राई किया था, जैसे ही मैं ये खेलता था फिर रिकॉर्डिंग ऑन करता था, फिर मेरा रिकॉर्डिंग हर 10 सेकेंड या 15 सेकेंड के बाद ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। तो यहाँ मैं वही कर रहा हूँ। इसके साथ ही ये जो यहाँ पर स्पाइडर वाले हैं, ओके मॉब, अगर मैं इन्हें मारता हूँ, इनका डैमेज वैसे भी कुछ खास तो नहीं रहता है। देखते हैं गाइस जब बॉस को मारेंगे तो उसका डैमेज हमें कितना देखने को मिलेगा। अभी गाइस अगर मैं बताऊं तो ये मैं यहाँ पर लेबल, मतलब ये जो स्पाइडर है, spider slayer 2 वाला जो बॉस है उसे मतलब अभी मारने वाला हूँ। वही हम लोग यहाँ पर मिशन कंप्लीट कर रहे हैं। मैं फर्स्ट वाला किया था, तो जैसे कि मैं आपको बोला कि रिकॉर्डिंग बीच में ऑफ हो जाता है, सो इस वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। बाकी मेरे पास यहाँ पर दो आर्मर था। पहला तो मेरे पास ब्लेज का आर्मर है, ओके, और ब्लेज मिनियन भी है। मैं आपको शायद बताया था ब्लेज मिनियन मैंने बाय किया था, ओके। तो अगर मैं ब्लेज पहनता हूँ तो मुझे नहीं लगता यहाँ पर कुछ खास फ़ायदा होने वाला है। देखते हैं गाइस यहाँ पर अगर डैमेज नहीं होगा तो मैं अपना आर्मर को हटा दूंगा। बाकी हाँ, मेरे पास यहाँ पर बो है एकदम जहर वाला, जो कि आपको पता है। ओके, सो इस वजह से कहीं ना कहीं मेरे लिए हेल्प हो रहा है। मैं वैसे एरो वगैरह ज़्यादा नहीं लाया था। देखते हैं पहले शॉर्ट वगैरह यहाँ पर यूज़ करते हैं, अगर एरो ख़त्म हो जाता है तो मैं अगेन बाय करूँगा। यहाँ से तो बाय नहीं कर सकता हूँ, मुझे यहाँ पर कहीं ना कहीं हब जाना होगा, फिर यहाँ पर जो है वो हम लोग करेंगे। हाँ, इसी के साथ भाई यहाँ पर ये जो आपको सिल्वर फिश देखने को मिल रहे हैं, भाई दिमाग ख़राब कर देंगे। ये 50-50 हेल्थ वाले एक अगर आप स्पाइडर को मारते हो तो उससे गाइस 2 स्पॉन होते हैं, कभी कभी होते हैं कभी कभी नहीं होते हैं। तो भाई मैं पूरा का पूरा परेशान हो गया था। सो मैं दौड़ दौड़ के दौड़ दौड़ के वैसे यहाँ पर मार रहा था। तो अगर आपके पास नॉर्मल कुछ आर्मर है जिसमें आपको मान लो 800 का अप्रोक्स हेल्थ देता है या 600 के आसपास भी, तो मुझे लगता है 3 लेवल तक आप आराम से स्पाइडर वाला ये जो स्लेयर है कहीं ना कहीं आप कर सकते हो। बाकी आपने किया है कि नहीं वो भी मुझे बताना। मैं इसका last boss just boss spawn होगा इसी मैं मारने वाला हूँ। ओके, तो यहाँ पर जैसे ही मेरा कंप्लीट होगा फिर यहाँ पर बॉस स्पॉन होगा। सबसे ज़्यादा दिक्कत करते हैं ये सिल्वर फिश, ये भाई सब पूरा का पूरा इरिटेट कर देंगे। तो यहाँ गैस मैं जैसे ही फिनिश किया, एक्चुअली मुझे मारना था जो है 278, जैसे कंप्लीट हुआ ये यहाँ पर स्पॉन हो गया। स्पॉन होने के बाद मेरे पास पिगमैन है। ओके, पिगमैन स्वॉर्ड में इसका डैमेज अगर मैं बात करूँ तो अभी मुझे 10,000 के आसपास, मतलब 9 से 10,000 के आसपास डैमेज दे रहा है। साथ ही साथ बो का भी डैमेज गाइस मुझे 10,000 मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पर देख लो मेरा हेल्थ देखना गाइस, हेल्थ वाला जो बार है उस पर नज़र डालना, मुझे डैमेज मिल रहा है बट कहीं ना कहीं मैं रिकवर हो जा रहा हूँ और डैमेज कुछ खास नहीं मिल रहा है। बॉस भी मुझे मार रहा है तो वैसे भी कुछ खास डैमेज नहीं हो रहा है। एक भी हेल्थ गाइस घटा नहीं है, हेल्थ बार का मैं बात कर रहा हूँ। ओके, एक भी हेल्थ घटा नहीं है, तो मुझे लगता है थोड़ा सा इजी है। आपको क्या लगता है गाइस? यहाँ पर अगर मैं कंपेयर करता हूँ एंडर तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। ओके, ज़ॉम्बी और ये दोनों स्पाइडर, क्या लगता है गाइस दोनों में से कौन सा इजी है? मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ तो मुझे अभी तक लग रहा है गाइस ये स्पाइडर वाला स्लेयर अगर आप करते हो तो काफ़ी ज़्यादा कहीं ना कहीं यहाँ पर ईजी होने वाला है। ओके, तो यहाँ पर हम लोगों का बॉस जो है वो स्लेन हो चुका है। अब यहाँ पर मुझे लेवल 3 करना था बट मेरे पास पैसे नहीं थे। लेकिन हाँ गाइस ये वाला जो है वो हम लोग जल्द ही करने वाले हैं, पूरा का पूरा मैं मैक्स करने वाला हूँ, देखता हूँ गाइस। बाकी अगर मैं अभी स्पाइडर रेसिपी की बात करूं तो मेरा यहाँ पर 3 लेवल तक जो होते हैं ना वो यहाँ पर अनलॉक हो चुका है। यहाँ लास्ट वाला में मुझे एक स्वॉर्ड देखने को मिला है, इसका डैमेज गाइस 120 है, स्ट्रेंथ 30 देने वाला है, डैमेज गाइस 20%। ये जो नाम है इसका नाम है रिसूस फंग। ओके, एल यहाँ पर साइलेंट शायद से इसे प्रोनाउंस किया जाता है, तो आप मुझे बताना, ठीक है। रिसूस फंग जो है ये हम लोग बनाएंगे, देखेंगे गाइस इसका डैमेज वगैरह कैसे है। अगर थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत लगता है तो इसे हम लोग इग्नोर करेंगे। बाकी हम लोगों का स्पेशल बो और एक मस्त वाला जहर वाला स्वॉर्ड आगे और नेक्स्ट अनलॉक होगा। और साथ ही साथ यहाँ पर tarantula का जो है वो हमें आर्मर कहीं ना कहीं मिलने वाला है। आपके पास है तो क्या क्या एडवांटेज है प्लीज़ मुझे बता देना, और ताकि बाकी सारे भाइयों को भी पता चल सके। बाकी मैं अभी के लिए इस पर ग्राइंड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है भाई ये काफ़ी ज़्यादा ओपी आर्मर है, थोड़ा सा मेहनत लगेगा मैक्स वगैरह करने में, लेकिन गाइस कहीं ना कहीं हर स्लेयर की अगर मैं बात करूँ ना तो हर एक स्लेयर कहीं ना कहीं आपको फ़ायदे देते हैं। यहाँ पर मैं मोबाइल पर खेल रहा था इसलिए मुझे थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है गाइस, काफ़ी ज़्यादा लेग मुझे फेस करना पड़ रहा था, सो इस वजह से और बहुत बार जो है रिकॉर्डिंग वगैरह स्टॉप हो जा रहा था, तो वही थोड़ा सा दिक्कत हुआ। नहीं तो गैस मैं ट्राई करता गैस 3 या फिर 4 लेवल भी जो है वो इसी वीडियो पर एक ही बार में दिखा देता, बट मुझे थोड़ा सा ध्यान देना पड़ रहा है कि वीडियो कहीं ऑफ ना हो जाए, सो इस वजह से। बाकी आपने किया है तो वो मुझे बताना, आप कर रहे हो तो भी मुझे बताना। बाकी हाँ, आर्मर के बारे में ज़रूर बताना, मुझे जहाँ तक पता है ओपी आर्मर है, आपको काफ़ी ज़्यादा वो हेल्प करने वाला है। तो कैसे लगा ये वीडियो आप मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना। चलो गैस मिलते हैं इसी तरीके की और भी जहर वाले मस्त वाले इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। लाइव स्ट्रीम गाइस कब होगा डिस्कॉर्ड पर पता चल जाएगा। ओके, तो चलो गाइस अभी के लिए good bye and love you all.